हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं trade with Arun YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक मोबाइल ऐप के रिव्यू के बारे में और उसमें बताऊंगा कि क्या-क्या काम की चीज़ें हैं। दोस्तों, ये कोई ब्रोकर का रिव्यू नहीं है, ना ही किसी और प्लेटफॉर्म का रिव्यू है। ये हम रिव्यू करने वाले हैं। sebi ने अभी हाल ही में एक ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है सारथी। अब ये किसके लिए किया गया है दोस्तों, क्योंकि लोग आजकल स्टॉक मार्केट में जो अभी कोविड के बाद के बाद जो बुल रन आया उसकी वजह से बहुत सारे इन्वेस्टर हैं जो अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा रहे हैं और इन्वेस्टमेंट के लिए आ रहे हैं, जिनको अभी कोई जानकारी नहीं है तो वो बुल रन में कूद तो पड़े हैं, जिसके बाद उन्हें अच्छा खासा प्रॉफिट भी हुआ है। लेकिन आप सभी जानते हैं ये मार्केट है, हर हर तरीके का फेस आपको देखना पड़ेगा और अब जब लॉस होता है तो लोगों में डिसिप्लिन नहीं होता है, पेशेंस नहीं होता है और वो बिल्कुल एक सब कुछ अपना गंवा बैठते हैं। तो उसको उसके लिए एक sebi ने एक ऐप लॉन्च किया है जिसमें आपको बहुत सारी फैसिलिटी मिलने वाली हैं। तो क्या-क्या होगा उस ऐप का रिव्यू भी हम करेंगे। तो आप ये देख सकते हैं कि अभी पाँच दिन पहले करीब की ये बात है, बीस तारीख के आसपास ये लॉन्च किया था sebi ने। तो जिसमें आप ये आर्टिकल देख सकते हैं, जी न्यूज़ का आर्टिकल है, शेयर बाजार के निवेशकों के लिए खुशखबरी, sebi ने लॉन्च किया मोबाइल ऐप, जानिए इसके फ़ायदे। तो पहले ये देख लेते हैं कि क्या sebi ने बोला है, उसके बाद हम मोबाइल ऐप का रिव्यू भी इसमें देखेंगे। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है ऐप, आपको भी लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या फिर प्ले स्टोर पर जाके आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। लोगो देख लीजिएगा कौन सा ऐप है, क्योंकि बहुत सारे ऐप हैं सारथी नाम से, तो कंफ्यूज मत करिएगा। तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने अपने आर्टिकल में लिखा है कि शेयर बाजार में निवेश करने का प्लान कर रहे नए निवेशकों के लिए खुशखबरी है, अब शेयर बाजार में निवेश करना और भी आसान होगा। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड sebi, ये फुल फॉर्म है sebi का, इसके बोर्ड के अध्यक्ष जो हैं वो हैं अजय त्यागी ने बुधवार को निवेशकों को शिक्षा देने वाला एक मोबाइल ऐप सारथी लॉन्च किया। इसमें निवेशकों को कई तरह की जानकारियां मिलेंगी। दोस्तों, वैसे तो इस educational ऐप तो है ये, लेकिन इसमें एक बहुत काम की चीज़ है जिसके मैं बारे में आपको बताऊंगा, जहां पर कोई उसके बारे में जनरली आजकल ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं है क्या करना है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो उसमें लिखा गया है कि sebi की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार इस ऐप से निवेशकों को SEBI process trading and settlement, mutual fund, बाजार के अपडेट्स मिलते रहेंगे। इससे उन्हें बाजार का उतार चढ़ाव पता चलता रहेगा। इससे निवेशक शिकायत निवा-, निवारण तंत्र, हिंदी में देखिए कितना कठिन शब्द होता है, इन्वेस्टर ग्रेवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म जैसी चीज़ों की जानकारी मिलेगी। क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो ये सब बातें लिखी गई हैं, दो भाषाओं में ऐप मिलेगा, हिंदी इंग्लिश में आपको ऐप मिलता है। और उसके बाद युवाओं के लिए एक बहुत, तो ये तो आर्टिकल है। तो आप सीधे चलते हैं अपन मोबाइल ऐप पर और देखते हैं कि उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपके बहुत काम की होने वाली हैं। तो चलते हैं मोबाइल ऐप पर। तो दोस्तों, प्ले स्टोर पर आप sebi डालिएगा तो उससे जो ऐप निकल के आएगा इस तरीके का, क्योंकि सारथी डालेंगे तो बहुत तरीके के ऐप हैं, तो या तो आप सारथी डालिए और उसमें SEBI स्कोर्स ने जो ऐप डाउनलोड अपडेट किया है उसको आपको डाउनलोड करना है। इस तरीके का इसका लोगो दिखेगा, ये आपको डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से और मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है। तो चलिए अब जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो अब आपको क्या चीज़ तो दो, तो दोस्तों जैसे ही आप इस पर लॉगिन करेंगे सारथी ऐप पर तो आपको इस तरीके की तीन विंडो दिखाई देंगी। पहले रजिस्टर आएगा, रजिस्टर के बाद लॉगिन आएगा और यहाँ पर अगर आप रजिस्टर नहीं करना चाहते तो आप इंटर एज अ गेस्ट भी इसको देख सकते हैं। तो हमने इस पर रजिस्ट्रेशन कर लिया है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको क्या करने पड़ेगा, आपका नाम डालना पड़ेगा, ईमेल आईडी डालिए, फ़ोन नंबर डालिए। जरूरी नहीं है वो हो जो आपकी डीमैट में लिंक्ड हो, कोई भी आप ईमेल आईडी मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल सकते हैं। एक पासवर्ड बनाना होगा, वो पासवर्ड बना लीजिए। पैन कार्ड नंबर ऑप्शनल है, आप डालें ना डालें ये आपकी इच्छा है। उसके बाद सबमिट करेंगे तो आप रजिस्टर्ड हो जाएंगे। उसके बाद जैसे ही रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो आप लॉगिन करिएगा इस पर। तो लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो इसमें आपने जो मोबाइल नंबर डाला होगा वो डालना पड़ेगा और पासवर्ड जो आपने बनाया होगा वो आपको डालना पड़ेगा। तो मैं एक मिनट लॉगिन कर लेता हूँ इस पर। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, देखिए हमने लॉगिन कर लिया है। ये पहला जो पेज खुलेगा वो होम इस तरीके से आपको पेज दिखेगा। अगर पहले आप इन थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपको क्या दिखता है। थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से हिंदी या इंग्लिश में इसको चेंज कर सकते हैं। हिंदी पसंद है आपको तो हिंदी में पढ़ सकते हैं, इंग्लिश पसंद है तो इंग्लिश में सेट कर सकते हैं। तो मैंने इंग्लिश कर रखा है। यहाँ पर लॉग आउट का ऑप्शन आता है जहाँ से आप बाहर निकल सकते हैं और एग्जिट पर से इस विंडो से ये क्लोज हो जाएगा। तो उसके बाद देखिए अब आपका मेन इसमें जो है ज़्यादा कुछ दिया नहीं गया है, बहुत ही सिंपल और बहुत ही काम का ऐप है दोस्तों। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि इसमें आपको ये छः चीज़ों के बारे में जानकारी मिलती है। पहला क्या है दोस्तों, नो अबाउट सिक्योरिटी मार्केट की मतलब इस मार्केट होता क्या है सिक्योरिटी मार्केट, इसके बारे में आपको मिलेगा। हाउ टू इन्वेस्ट, ये कुछ आपको पढ़ने को मिलेगा। सबके बारे में डिटेल में जाएंगे, सबको एक्सप्लोर करेंगे। हैव अ क्वेरी कंप्लेंट, ये सबसे जो ऐसा फीचर है दोस्तों कि इसके बारे में सबको पता होना चाहिए। आप अगर इन्वेस्टर हैं, ट्रेडर हैं, आपको पता होना चाहिए। आजकल ऐसा होता है कि अगर आपके साथ कोई दिक्कत हो गई है, अगर आपका किसी वजह से आपका फ्रॉड हो गया है कोई सिक्योरिटी मार्केट में, तो आप कहाँ जाएंगे? पुलिस के पास तो कंप्लेन कर नहीं सकते, उसमें केस लड़ नहीं पाएंगे आप, वहाँ पर कोई समझेगा ही नहीं। अगर आप नॉर्मल कहीं भी जाएंगे और सिक्योरिटी मार्केट से रिलेटेड शिकायत करेंगे तो बहुत सारे लोगों को तो समझ में ही नहीं आएगा कि क्या बोल रहे हो आप, कोई किसी को कुछ पल्ले पड़ने वाला है नहीं। तो आप कंप्लेन कहाँ पे करेंगे दोस्तों? एक तो sebi का स्कोर्स पोर्टल है, आप वहाँ पर जाके कंप्लेन कर सकते हैं, या फिर आप यहीं पर क्लिक करेंगे तो ये आपको उसी पोर्टल पे लेके चला जाएगा। वो भी इसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। उसके बाद sebi के कुछ रिसोर्सेज हैं, नो अबाउट sebi की, आप sebi के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर कीजिए, और अगर कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं sebi से किसी भी मैटर को रिलेटेड तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो पहले हम क्लिक करेंगे दोस्तों नो अबाउट सिक्योरिटी मार्केट पर। चूँकि ये डिटेल वीडियो है दोस्तों, इसलिए हो सकता है वीडियो कुछ लंबा बन जाए, आप एंड तक देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसकी गारंटी देता हूँ। और वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी प्रेस कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए नो अबाउट सिक्योरिटी मार्केट पर क्लिक करते हैं। तो इसमें देखिए कुछ ये चीज़ फिर से छः चीज़ें निकल के आएंगी, इनके बारे में आप जान सकते हैं। जैसे कि sebi एंड सिक्योरिटी मार्केट, ये क्या होता है। जैसे ही आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ डेफिनेशंस निकल के आ जाएंगी, कुछ आप इन्फॉर्मेशन जुटाना चाहते हैं। हालांकि ये इन्फॉर्मेशन आपके इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड काम की नहीं है, लेकिन ओवरऑल आपकी एजुकेशन को एनहेंस करेगी। आपको पता होना चाहिए कि आप जहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, कहीं भी आप कोई भी बिजनेस करते हैं तो उसके ऊपर तक आपको सब कुछ जानना पड़ता है, हर एक चीज़ के बारे में पता होना चाहिए। ऐसे ही अगर सिक्योरिटी मार्केट में आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए कि sebi क्या है, सिक्योरिटी मार्केट क्या है। तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं। sebi की देखिए यहाँ पर लिखा है कि regulator of Indian security market है। उसके बाद कुछ और इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड करी गई है। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करके जाएंगे तो जो ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर इन्वेस्टर को पता होना चाहिए वो यहाँ पर सब कुछ दिया गया है। अब इन सब चीज़ों को मैं पढ़ूंगा नहीं यहाँ पर क्योंकि ये टाइम वेस्ट होगा इसमें फ़िलहाल। हालांकि ये सब काम की चीज़ें हैं, आप अलग से इसको पढ़िएगा, लेकिन मैं आपको इस ओवरव्यू बता रहा हूँ। उसके बाद इसमें बताया गया है कि आप इसके बाद इस ऐप में आपको क्या क्या पता चलेगा। इक्विटी शेयर्स और कॉमनली कॉल्ड एज शेयर ये कहते हैं, डेट सिक्योरिटी क्या होती है, म्यूचुअल फंड क्या होते हैं, ईटीएफ्स क्या होते हैं, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट ये क्या होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट ये क्या होते हैं, डेरिवेटिव्स, अब ज़्यादातर लोग डेरिवेटिव्स में ट्रेड करते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शन में पता ही है। उसके बाद नेक्स्ट करते जाएँ तो ऐसी चीज़ें आपको पता चलेंगी, प्राइमर प्राइमरी मार्केट क्या होता है, सेकेंडरी मार्केट क्या होता है। तो कुल मिला के ये जो सेक्शन है वो एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू का है, तो आप इसमें जाके इसको एक्सप्लोर करिएगा, इसको ज़रूर पढ़िएगा। इंग्लिश में समझ में नहीं आता है तो यहाँ पर ऑप्शन है आपको हिंदी में करने का, तो आप जैसे ही करेंगे तो देखिए हिंदी में भी कन्वर्ट हो जाएगा, तो कोई ऐसी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो हम जाते हैं बैक टू सेक्शन पर। तो पहला ये हमने देख लिया sebi एंड सिक्योरिटी मार्केट से रिलेटेड। दूसरा क्लिक करिएगा दोस्तों शेयर्स पर। तो शेयर्स पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि शेयर होता क्या है। आपने किसी कंपनी की शेयर खरीदे हैं तो उसका मतलब क्या है, तो उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है। इसके लिए आपको क्या क्या ज़रूरी रिक्वायरमेंट है, जैसे यहाँ पर लिखा गया है कि शेयर बाई करने के लिए प्री रिक्विसाइट्स क्या क्या हैं, आपके पास बैंक अकाउंट होना चाहिए, ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए, डीमैट अकाउंट होना चाहिए। तो उन सब के बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है कि किस तरीके से आपका डीमैट अकाउंट ओपन होता है। तो यहाँ पर केवाईसी डॉक्यूमेंट्स इन सब के बारे में लिखा गया है। डिपॉजिटरी सर्विस क्या है, आपको पता है इंडिया में दो डिपॉजिटरी है, C D S and N S D L. तो टोटल कुल मिला के उन सब के बारे में एक एजुकेशनल जानकारी यहाँ पर दी गई है। तो फिर से हम बैक टू सेक्शन में जाएंगे। इसी तरीके से आप म्यूचुअल फंड एंड ईटीएफ्स पर क्लिक करेंगे तो इनके बारे में जानकारी होगी कि म्यूचुअल फंड क्या होता है, ईटीएफ्स क्या होते हैं, डेट बॉन्ड्स क्या होते हैं, ये भी आपको पता चलेगा। ये रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट ये ये क्या होते हैं, डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शन। तो जैसे ही आप इन पर क्लिक करेंगे तो आपको इन सब की चीज़ों के बारे में कुछ पढ़ने को आपको यहाँ मिल, मिलेगा। तो ये जो कॉलम है दोस्तों, ये total know about security market वाला, ये एजुकेशनल है ये वाला पूरा बॉक्स, तो इसको जरूर एक्सप्लोर कीजिएगा। और इसमें बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है कि जो आपको फालतू चीज़ें बताई गई हो, जो आपके काम की अप टू द मार्क चीज़ें होंगी वही आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अब दूसरा जो ऑप्शन आता है दोस्तों वो आता है हाउ टू इन्वेस्ट, किस तरीके से इन्वेस्ट करना चाहिए। तो ज़्यादातर तो अगर जो लोग यूट्यूब पर आप वीडियो देखते होंगे उनको पता ही होगा क्या रिक्वायरमेंट होता है, लेकिन फिर भी यहाँ पर भी एक एजुकेशनल मटेरियल आपको प्रोवाइड किया गया है कि जैसे कि व्हाट इज़ इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट क्या होता है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो बहुत ही बेसिक चीज़ों के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी कि इन्वेस्टमेंट क्या होता है, गोल ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या होना चाहिए, इन्वेस्टमेंट वर्सेस स्पेकुलेशन क्या होता है, तो ये सब आपको काम की पढ़ने की चीज़ें हैं। दूसरा सेविंग वर्सेस इन्वेस्टमेंट, आप इनको पढ़ेंगे तो आपको एक व्यू मिलेगा कि जो लोग मार्केट में आ रहे हैं उनको ये पता नहीं है कि वो सिर्फ आते हैं लोग कि हम आएंगे मार्केट में शेयर खरीदेंगे, हो सकता है बढ़ेगा, पैसा कमाएंगे, तो वो तो सबका होता ही है। लेकिन सेविंग और इन्वेस्टमेंट, हमें इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहिए, सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट में क्या फ़ायदे हैं, तो उन सब के डिटेल इंसाइट आपको एक प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगा। Investing in security market, security market में इन्वेस्टिंग के क्या फ़ायदे हैं, क्या रिस्क हैं, आप यहाँ पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। केवाईसी क्या होती है, नो योर क्लाइंट, आप अकाउंट ओपन कराते हैं तो आपकी केवाईसी होती है, वो क्या होता है उसके बारे में आपको पता चलेगा। अगर आप एजुकेशनल मटेरियल यहाँ पर आप क्लिक करेंगे एजुकेशनल मटेरियल पर, तो यहाँ पर sebi ने अपनी कुछ दो बुक डाली हैं जिसमें आपको कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत Technical एनालिसिस के बारे में भी जानकारी मिल जाएगी। जैसे अगर आप देखेंगे दोस्तों, security market understanding from investor perspective, मतलब इन्वेस्टर क्या सोचता है सिक्योरिटी मार्केट को लेके और उसकी क्या थिंकिंग होना चाहिए, वो आप इस बुक को पढ़ सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड करके। उसके बाद फाइनेंशियल एजुकेशन बुकलेट, तो ये बुक दो बुक यहाँ पर दी गई हैं, तो इनका यूज़ करके आप कुछ ना कुछ अपनी एजुकेशन को इन्हेंस कर सकते हैं। अगर आप कुछ वीडियो देखना चाहते हैं, वेबिनार्स अटेंड करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, तो आगे जो भी वेबिनार होंगे या जो भी होंगे, यहाँ पर देखिए एक्सचेंज के बारे में बताया गया है, बी एस ई, एन एस ई, ये एम एस ई आई, इसका दोस्तों प्री I P O में शेयर्स अवेलेबल है। अगर जो लोग खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मिलेगा आपको, हमसे अभी शेयर ये खरीद सकते हैं, बहुत कम रेट पे मिल रहा है तो आप खरीद सकते हैं। एम सी एक्स है, एन सी डी एक्स, तो ये सब एक्सचेंज और डिपॉजिटरी के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर आप ये सब टोटल एजुकेशनल का है। तो इसमें दोस्तों ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन की एजुकेशनल हो गई, ये वाली और ये वाली। अब ये जो तीसरा वाला है दोस्तों, ये एक ऐसा फीचर है कि ये जो मस्त, मतलब आपको ये समझ लीजिए इस ऐप का ज़्यादातर यूज़ आप इसके लिए करिए, एजुकेशनल तो ठीक है। अब क्या होता है दोस्तों कि सपोज़ कीजिए कभी कोई टेक्निकल मिस्टेक हुई, कुछ भी हुआ आपके साथ, कोई फ्रॉड हुआ किसी तरीके का फाइनेंशियल मार्केट में लेकर, तो आप कंप्लेन करना है आपको, आपको समझ में नहीं आता फ्रॉड हो गया। जनरली होता क्या है कि पैसा चला जाता है, आप कुछ नहीं कर पाते हैं, पुलिस में कंप्लेन नहीं कर पाते हैं, लोकल में तो कुछ पता ही नहीं होता है, तो आपको कंप्लेन कहाँ पे करना है, इस पर जो है ऑप्शन आप डायरेक्ट ऐप डाउनलोड कीजिए और इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए इस पेज पे लेके चला जाएगा। इसमें क्या है, सबसे पहला जो ऑप्शन है SEBI SCORES for complaints. अगर आपको कोई कंप्लेंट लॉन्च करनी है, मतलब कंप्लेंट फाइल करनी है, तो आप इस पर क्लिक करिए। ये सबसे आसान तरीका होता है। कोई भी अगर आपकी कोई सुनवाई होगी तो सिर्फ यहीं से होगी दोस्तों, sebi के थ्रू। आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद ये लेके जा रहा है आपका SEbi कंप्लेंट रिड्रेसल मैकेनिज्म। इस ये इस, इस ये जो ऊपर दिख रहा है आपको, ये जो बॉक्स जैसा है, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको डायरेक्ट कंप्लेंट वाले पेज पर लेके चला जाएगा। वहाँ पर आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, अपनी कंप्लेंट के बारे में लिखिए, जैसे भी लिखना हो, हिंदी इंग्लिश कोई भी लैंग्वेज यूज़ करिए प्रॉपर, और जिस तरीके से कंप्लेंट होती है आप कंप्लेंट फाइल वहाँ पर करिए और आपका प्रॉपर जो होता है बिल्कुल सुनवाई होगी दोस्तों, यकीन मानिए होती है। पहले आपको एनएसई के से एक आपका जो रीजनल सेंटर होगा वहाँ से किसी का मेल आएगा, जो जो भी वो मैनेज करेंगे, उसके बाद वो आप जो कम्युनिकेट करेंगे वो जिसके जिसको भेजना होगा वो वहाँ पर भेजेंगे, उनसे रिप्लाई मांगेंगे, तो जो भी सॉर्ट आउट होता है वो आप कर सकते हैं। पहले इन्वेस्टर ग्रेवियंस होता है, अगर उससे भी आप सेटिस्फाइड नहीं है तो आर्बिट्रेशन भी फाइल कर सकते हैं। तो ये थोड़ी लंबी प्रोसेस है हालांकि, लेकिन आप इसका यूज़ करेंगे तो आप धीरे धीरे आगे समझ जाएंगे। तो सबसे जो मेन काम की चीज़ है दोस्तों वो यहाँ पर दी गई है। अब सेबी इन्वेस्टर हेल्पलाइन ये जो दिया गया है दोस्तों, अब जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ नंबर मिल जाते हैं, यानी कि अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कैसे कंप्लेन करूँ तो आप इन नंबर्स पर डायरेक्ट कॉल करके इनसे अगर आप इन्वेस्टर हैं तो यहाँ पर आप पूछ भी सकते हैं, ये आपके फ़ोन लग जाएंगे आराम से और आप वहाँ पर इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। आस्क sebi फॉर क्वेरीज, आप इस पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ इनका मेल दिया गया है, इस पर मेल करके आप पूछ सकते हैं कि क्या कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है, आप, आपको सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है तो ये आपको बताएंगे किस तरीके से आपको डील करना चाहिए, कहाँ पे कंप्लेन करनी चाहिए, क्या करना चाहिए क्या नहीं। लीगल एडवाइस आपको यहाँ पे मिल जाएगी, तो इस पर जाके आप देख सकते हैं। और उसके बाद कॉन्टैक्ट एक्सचेंजेस एंड डिपॉजिटरी, उसके जैसे अगर आपको एक्सचेंजेस से कोई क्वेरी है तो डायरेक्ट इनके जो जैसे जैसे कि आप देख सकते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, एनएसई है, एमएससीआई है, एमसीएक्स है, एनसीडीएक्स है। अगर आपको किसी से भी कॉन्टैक्ट करना है जस्ट आप उस पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट उनका मेल मेल बॉक्स खुल जाएगा, तो आप उनको पूछ सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर एनएसई पे क्लिक करूँगा तो देखिए नीचे ये खुल गया, तो जीमेल के थ्रू जैसे ही जीमेल पे आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट इनकी जो कॉन्टैक्ट वाली ईमेल आईडी होगी वो खुल जाएगी। आपको बस मेल लिखना है, जो भी लिखना है, डिपॉजिटरी से कुछ कंप्लेन है, कोई काम है, आप उस पर क्लिक कीजिए और डायरेक्ट उनको मेल कर सकते हैं यहाँ पर। तो ये जो ऑप्शन है दोस्तों ये बहुत ही काम की चीज़ें हैं, इनको आपको आप रखना ही चाहिए और इनका यूज़ आपको ज़रूरत पड़े तो करना चाहिए। तो ये जो सबसे काम का फीचर है ये है। तो ये तीन चीज़ों के बारे में हमने डिस्कस कर लिया दोस्तों। अब जो चौथा है वो है सेबी रिसोर्स। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सेबी की जो जो नई नई अपडेट आती हैं वो आपको व्हाट्स न्यू पर क्लिक करेंगे तो जो भी नई अपडेट आएगी सेबी से रिलेटेड, चाहे वो मार्जिन रूल हो, किसी भी तरीके का रूल हो, आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सेबी इन्वेस्टर चार्टर, इसमें जो रूल्स आपके ऑलरेडी सेबी ने जो बना कर रखे हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अगर कोई क्विज चल रहा होगा, कॉन्टेक्स्ट चल रहा होगा तो आपको यहाँ पर क्लिक करिए तो यहाँ पर वो मिल जाएगा। सेलिब्रेशन ऑफ आज़ादी अमृत महोत्सव, ये कुछ आप सभी को पता ही है, कुछ ना कुछ चलता रहता है देश में, तो उन सब के बारे में जो बहुत बड़े इवेंट होते हैं उनके बारे में यहाँ पर बताया जाता है। सेबी की वेबसाइट पर डायरेक्ट अगर लिंक ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए और उसके बाद कॉन्टैक्ट सेबी, या अगर आप सेबी से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो ये भी कुछ इन्फॉर्मेशन और यूज़फुल चीज़ें दी गई हैं। उसके बाद ये जो ऑप्शन है इसके बारे में अगर आप सेबी के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं, कब फॉर्म होगा, कौन कौन इसके रहे हैं, तो मतलब क्या क्या रहे हैं, तो वो सब आपको यहाँ से मिल जाएगा। जैसे हम करेंगे क्लिक तो यहाँ पर देखिए what SEBI, SEBI's role in security market, क्या रोल है। आपको पता ही है कि हर्षद मेहता स्कैम के बाद सेबी का जो रोल था वो बहुत ज़्यादा मेन हो गया, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद फेक सेबी सर्कुलर, एफ ए क्यूज़, तो इसमें आप फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन जो यहाँ पर आप इसका यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद कॉन्टैक्ट sebi, तो जस्ट आपको फिर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए इनके ऑफिसेज़ के बारे में जानकारी दी गई, हेड ऑफिस कहाँ पर है इनकी, ये सब दिया गया और जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। तो आप इनका यूज़ करके address of all SEBI office, जहाँ जहाँ sebi का ऑफिस है, आपके अगर आसपास कोई ऑफिस है तो उनका पता आप इस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आपका ओपन हो जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही ज़्यादा काम का ऐप है। अभी आपको हो सकता है ये नहीं लग रहा हो काम को, लेकिन जब आप समझेंगे इसको और आप जब आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आप खुद कहेंगे कि हाँ ये बहुत काम का है। स्पेशली अगर ये कंप्लेंट वाला फीचर देखें तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, आजकल लोगों को समझ में आता है नहीं कुछ। तो आई होप आपको इस ऐप में सब कुछ क्लियर हो गया हो, अगर नहीं हुआ हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Good day.